तो ये जो कल की डेट में फोर्टी थ्री ऐप्स बैन हुए हैं, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो था वो था AliExpress.
ये वो वीडियो है जिससे सारी कहानी शुरू हुई थी। इसके बाद मैंने एक और वीडियो बनाया था, can you import from Alibaba 2021 update करके, जिसका थंबनेल I accept कि थोड़ा सा क्लिक बेटी था। और उसके बाद आ, क्या था कि आप लोगों के इतने सारे क्वेश्चंस आए, क्वेश्चंस की बाढ़ आ गई एक तरह से। लोग मेरे को ईमेल करने लगे, लोग मेरे को डीएम करने लगे, लोग मेरे को कमेंट्स करने लगे कि भाई मुझे जूता इंपोर्ट करना है, कितनी कस्टम ड्यूटी लगेगी, मेरे को ग्राफिक कार्ड इंपोर्ट करना है, कितनी कस्टम ड्यूटी लगेगी, क्या मैं ग्राफिक कार्ड इंपोर्ट कर सकता हूँ, क्या मैं गारमेंट इंपोर्ट कर सकता हूँ, क्या मैं Alibaba से इंपोर्ट कर सकता हूँ, क्या मैं AliExpress से इंपोर्ट कर सकता हूँ। आज इस वीडियो में आप लोगों के इन सारे सवालों का जवाब मैं देने वाला हूँ। आपकी जितनी कन्फ्यूजन है रिगार्डिंग AliExpress और Alibaba, इसको मैं दूर करने की कोशिश करूँगा to the best of my knowledge. मैंने काफ़ी रिसर्च करी है ये वीडियो बनाने से पहले और मैं खुद एक कस्टम हाउस एजेंट हूँ, तो कहीं ना कहीं मैं आपको गाइड कर पाऊँगा। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, क्योंकि वीडियो के लास्ट में मैं आप लोगों को कुछ प्रो टिप्स देने वाला हूँ जिसका यूज़ करते हुए आप Alibaba से इंपोर्ट कर सकते हैं, एक दो आइटम भी इंपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि Alibaba एक बी टू बी वेबसाइट है जहाँ से कि लोग बल्क में ऑर्डर करते हैं। वहाँ से किस तरीके से आप एक दो प्रोडक्ट ऑर्डर कर सकते हैं AliExpress की तरह, ये भी मैं आपको एक छोटा सा ट्रिक है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहिए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपांकर और सभी देख रहे हैं Global Vyapar, जहाँ पे हम डिस्कस करते हैं International Trade के बारे में, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में, कस्टम क्लियरेंस के बारे में, और आजकल तो हम कस्टम ऑक्शन के बारे में भी खूब डिस्कस करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को एक छोटा सा डिस्क्लेमर ज़रूर देना चाहूँगा। देखिए, मैं हूँ एक कस्टम हाउस एजेंट। मेरी जो डीलिंग रहती है वो रहती है Alibaba के साथ ज़्यादातर, जब भी रहती है तो Alibaba के साथ ही रहती है। मैंने कभी आज तक AliExpress से कोई इम्पोर्ट नहीं किया है, कभी मैंने कंज्यूमर लेवल पे एज अ कंज्यूमर कभी भी AliExpress से इंपोर्ट नहीं किया है, कभी वहाँ से कुछ ख़रीदा नहीं है। हाँ, Alibaba से और दूसरे इंटरनेशनल वेबसाइट से, दूसरे इंटरनेशनल सप्लायर से मेरी रेगुलर डीलिंग रहती है, तो उस मामले में मैं आप लोगों को गाइड कर पाऊँगा। AliExpress के मामले में मैं आप लोगों को कहीं ना कहीं गाइड कर पाऊँगा, क्योंकि मुझे पता है कि Alibaba का जो इंपोर्ट होता है इंडिया में वो किस वे में होता है, किस सेक्शन के अंडर होता है, किस तरीके से उनका कस्टम क्लियरेंस होता है और अब वो क्यों नहीं हो रहा। तो इसके बारे में भी मैं मुझे पता है कि थोड़ा सा एक्सप्लेन मैं आप लोगों को कर पाऊँगा, कहीं ना कहीं आप लोगों की कन्फ्यूजन थोड़ी सी दूर हो जाएगी। तो इस वीडियो को मैं दो पार्ट में डिवाइड करने वाला हूँ, पहला है AliExpress और दूसरा है Alibaba. AliExpress के बारे में थोड़ा सा मैं आप लोगों को बताऊँगा। तो सबसे AliExpress के बारे में अगर बात करते हैं तो सबसे पहले आप लोगों को AliExpress और Alibaba का डिफरेंस पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए, AliExpress जो है वो एक बी टू सी पोर्टल है जो कि बिज़नेस टू कंज्यूमर को सर्व किया जाता है। यानी अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा जैसी हमारी डोमेस्टिक वेबसाइट है, इंटरनेशनल वेबसाइट है, उनका प्रेजेंस इंडिया में भी है। उसी तरह AliExpress भी है, बट उनका प्रेजेंस हर एक सेपरेट कंट्री में नहीं होता। वो ग्लोबली सप्लाई करते हैं। उनकी Logistics वाला जो पार्ट है वो काफ़ी एक्सपर्ट है वो लोग Logistics वाले पार्ट में, इसलिए वो पूरे वर्ल्ड को कवर कर पाते हैं। वर्ल्ड की कई सारी कंट्रीज़ में वो लोग अपना डिलीवरी प्रोवाइड करते हैं, just like Amazon and Flipkart, Myntra and Jabong. तो AliExpress जो है वो एक बी टू सी वेबसाइट है। नॉर्मल कस्टमर जाता है वहाँ से एक दो आइटम परचेज़ करता है, जैसे कि आप अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट से करते हैं। लोग बाग AliExpress से इसलिए परचेज़ करते हैं चीज़ों को क्योंकि वहाँ पे चीज़ें सस्ती मिलती हैं और इस टाइम पे at this particular moment China एक मैन्युफैक्चरिंग हब है, तो वहाँ पे चीज़ें जो है वो थोड़ी सी सस्ती मिलती हैं, तो इस वजह से वो AliExpress से ऑर्डर करते हैं। तो अगला सवाल आता है, क्या आप अभी भी AliExpress से ख़रीद सकते हैं? जी बिल्कुल ख़रीद सकते हैं, अगर वो वेबसाइट आपके एरिया में खुल रही है और AliExpress आपका ऑर्डर एक्सेप्ट करता है तो उसको इंडिया में शिप करने में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, क्योंकि वेबसाइट बैन हुई है, चाइना से Import-Export रेगुलर चल रहा है। हमारे कई सारे क्लाइंट चाइना से इंपोर्ट करते हैं, चाइना को एक्सपोर्ट भी करते हैं, तो चाइना के साथ हमारा ट्रेड बैन कोई नहीं है, कोई एम्बार्गो नहीं है। तो अगर AliExpress आप खोल पाते हैं किसी तरह वीपीएन वगैरह के यूज़ करते हुए, और AliExpress में जिस भी सप्लायर से आप चीज़ खरीद रहे हैं वो अगर आपका ऑर्डर एक्सेप्ट करता है और वाया डीएचएल या फेडेक्स या किसी भी और इंटरनेशनल शिपिंग से भेजता है तो वो आप तक पहुंच जाएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आप पूछेंगे कि यार AliExpress को ही क्यों स्पेसिफिकली बैन किया, Alibaba भी तो चाइनीज़ वेबसाइट है। देखिए ये सारी चीज़ें जो शुरू हुई थी ये नवंबर में शुरू हुई थी आफ्टर गलवान वैली इंसिडेंट। इसके बाद इंडिया ने कई सारी चाइनीज़ वेबसाइट्स को बैन किया था इंडिया में ऑपरेशन से, जिसमें से कि एक AliExpress भी था। और अब आप कई लोग मेरे से ये पूछते हैं कि भाई Alibaba को, AliExpress को ही क्यों बैन किया, Alibaba को क्यों नहीं बैन किया? तो देखिए मैं इसका एक छोटा सा रीज़न आपको देता हूँ। AliExpress के बारे में मैंने आप लोगों को बता ही दिया कि ये जो है एक बी टू सी प्लेटफॉर्म है, यानी बिजनेस टू कंज्यूमर प्लेटफॉर्म। तो इसमें से जो लोग खरीदते हैं वो जनरली कंज्यूमर होते हैं, एक प्रोडक्ट, दो प्रोडक्ट, तीन प्रोडक्ट खरीदते हैं, बार बार खरीदते हैं, बट एक दो प्रोडक्ट से ज़्यादा नहीं खरीदते हैं। तो अब इससे होता क्या है कि इंडियन मार्केट में जो है चाइनीज़ प्रोडक्ट्स की एक तरह से फ्लडिंग हो जाती है। लोग बाग इंडियन मैन्युफैक्चरर्स को छोड़कर चाइनीज़ मैन्युफैक्चरर से चीज़ें खरीदते हैं क्योंकि वहाँ पे सस्ता भी मिलता है। मानता हूँ कि कई सारी चीज़ें इंडिया में अवेलेबल नहीं है, वो चाइना से ख़रीदते हैं, बट उससे क्या होता है कि इंडियन मार्केट को कहीं ना कहीं डैमेज होता है और ये इंडिया की ग्रोथ में किसी तरह कंट्रीब्यूट नहीं करता है। तो बी टू सी प्लेटफॉर्म होने के कारण यहाँ से जो चीज़ें खरीदी जाती हैं वो कंज्यूमर्स के थ्रू खरीदी जाती हैं। कंज्यूमर अपने पर्सनल कंजम्पशन के लिए ख़रीदता है। इंडिया में, इंडिया से एक तो पैसा बाहर जा रहा है, एक्सपोर्ट एक तरह से हमारा ट्रेड डेफिसिट बढ़ रहा है। दूसरा, हमारे एम्प्लॉयमेंट में कोई इंक्रीज़ नहीं आ रहा है, हमारे इकोनॉमी में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है AliExpress का, और कहीं ना कहीं हमारी जो इन्फॉर्मेशन है कस्टमर्स की वो भी चाइनीज़ वेबसाइट्स में पहुंच रही है, चाइनीज़ डाटाबेस में पहुंच रही है। तो इस वेबसाइट को बैन करके इंडिया को कहीं से कोई नुकसान नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं है तो कोई नुकसान भी नहीं है। तो इस वेबसाइट को इसीलिए टारगेट किया गया है, Alibaba को इसलिए टारगेट नहीं किया गया है। तो आप लोगों को पता लग गया कि AliExpress से जो लोग इंपोर्ट करते हैं, AliExpress को ही क्यों पर्टिकुलरली टारगेट किया गया है, Alibaba क्यों अभी भी इंडिया में ऑपरेट कर रहा है। Alibaba इसलिए ऑपरेट कर रहा है इंडिया में क्योंकि Alibaba से जो लोग जनरली इंपोर्ट करते हैं वो होते हैं business owners या बल्क में जो ऑलरेडी ट्रेडिंग कर रहे हैं, चीज़ों को ख़रीदना, बेचना, रीसेल करना जिन लोगों का काम है, वो Alibaba से इंपोर्ट करते हैं। अब आप पूछेंगे कि Alibaba कैसे हमारी इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट कर रहा है। देखिए Alibaba इस तरीके से हमारी इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट कर रहा है, जब हम वहाँ से चीज़ें इंपोर्ट करते हैं तो उसमें से एक तो प्रॉपर कस्टम ड्यूटी देते हैं लोग, क्योंकि वहाँ से चीज़ें बल्क में इंपोर्ट होती है तो वो कमर्शियल वे में इंपोर्ट होती है।
तो वहाँ से जो लोग इंपोर्ट करते हैं तो उसमें सबसे पहला तो कस्टम ड्यूटी जा रहा है, तो एक तरह का टैक्स है। उसके बाद जब लोग उसको इंपोर्ट करते हैं, फर्दर प्रोसेसिंग करते हैं, उसमें लोग लगता है तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रही है। फिर एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रही है तो बिज़नेस वहाँ से एक बिज़नेस भी बन रहा है, बिज़नेस गवर्नमेंट को टैक्स देती है, जीएसटी पे करती है, कई लोगों के घर चल रहे हैं, फिर उसको रीसेल किया जाता है मार्केट में, लोग उसको यूज़ करके फर्दर मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। तो Alibaba कहीं ना कहीं हमारे इकोनॉमी में कंट्रीब्यूशन है। Alibaba के थ्रू हमारे कई सारे बिजनेसेस चल रहे हैं। Alibaba से, Alibaba के थ्रू लोग वहाँ कई सारे सप्लायर्स को कॉन्टैक्ट करते हैं, वहाँ से रॉ मटेरियल मंगवा के फिर फर्दर प्रोसेसिंग करके फाइनल प्रोडक्ट वो India में बेचते हैं या फिर India से एक्सपोर्ट करते हैं। तो Alibaba इसीलिए अब तक सेफ़ है और AliExpress को बैन कर दिया गया है। तो मोरल ऑफ द स्टोरी ये है कि आप लोग अभी भी AliExpress से इंपोर्ट कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। अगर वो आप लोग उस वेबसाइट को खोलने में कहीं किसी तरह से खोल लेते हैं वाया वीपीएन, और वो लोग अगर आप लोगों का ऑर्डर एक्सेप्ट कर लेते हैं तो आप बिल्कुल वहाँ से ऑर्डर करिए। अब आप आप में से कई लोग कहते हैं कि यार वो तो हमारा ऑर्डर एक्सेप्ट भी नहीं कर रहे, तो यही वो रीज़न है, मैं बताता हूँ इसके पीछे का क्या रीज़न है। जो उन लोगों का मेन, जो सबसे हार्डकोर, सबसे जो उनका एक्सपर्टाइज़ है वो है ग्लोबल Logistics में। अब ग्लोबल Logistics में होता यह है कि जब आप चीज़ों को ऑर्डर करते हैं तो उनका इंटीग्रेटेड Logistics होता है, सारा का सारा माल वहाँ जाता है, इकट्ठा वो शिप होता है। और जब India में आता है वो तो एज अंडर ई कॉमर्स का एक यहाँ पर सेक्शन है, जिस ई कॉमर्स के जो क्लियरेंस होती है, कस्टम क्लियरेंस, वो एक अलग वे में होती है। अब जब और India में आप लोगों को पता है कि India में कस्टम क्लियरेंस ऑलरेडी इतनी ज़्यादा डिफिकल्ट और ट्रिकी है, और जब आप गवर्नमेंट के ब्लैक लिस्ट में आ गए, उस कंपनी के थ्रू अगर India में कोई प्रोडक्ट आता है तो उसको कस्टम क्लियरेंस कराना कितना ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाएगा आपको समझ में आ ही रहा होगा। तो उनका जो मेन बैकबोन है Logistics को ही अगर आप हिट कर देते हैं तो उनके लिए एक एक सिंगल प्रोडक्ट आपके लिए बाइफिकेट करके सिंगल ही शिप करना एकदम वायबल नहीं है। इसीलिए वो लोग आजकल India का ऑर्डर तक एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। तो जो मेन रीज़न है Logistics पार्ट को India ने बहुत बुरी तरह हिट किया है। अगर उनकी तरफ से कोई India में एक्सपोर्ट आता है और India में कोई इसको क्लियर कराने की कोशिश करता है तो वो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होने वाला है, बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। तो इसीलिए आप आजकल AliExpress India के ऑर्डर्स तक एक्सेप्ट नहीं करता। तो आप बात करते हैं Alibaba से कैसे ख़रीदना है। तो Alibaba बिल्कुल AliExpress जैसा ही है, किसी और ई कॉमर्स वेबसाइट जैसा ही है। आपको वहाँ पे अपना अकाउंट बनाना है, अपना प्रोडक्ट सेलेक्ट करना है, ऑर्डर दे देना है। अब डिफरेंस ये है क्योंकि ये बी टू बी का वेब प्लेटफॉर्म है, इसलिए यहाँ पे जो लोग ऑर्डर देते हैं वो बल्क में ऑर्डर देते हैं, और यहाँ पे जितने सप्लायर होते हैं उनकी एक मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी होती है। अगर आप लोगों को वहाँ से चीज़ खरीदनी है तो एक मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी वो सेट करके रखते हैं कि हम आपको एटलीस्ट चार पीसेस का ऑर्डर देना है तभी हम आपको शिप करेंगे। क्योंकि Logistics वाला जो पार्ट होता है ना, इंटरनेशनल इंटरनेशनली शिपिंग में, वो Logistics वाला पार्ट इंटरनेशनल शिपिंग में काफ़ी महंगा पड़ता है। जब आप उसको छोटी क्वांटिटी में ऑर्डर करते हैं, छोटी क्वांटिटी में एक कंट्री से दूसरी कंट्री में शिप करते हैं ना, तो उसकी जो शिपिंग कॉस्ट है वो हमेशा ज़्यादा ही आती है। तो इसीलिए हर एक सप्लायर यहाँ पे एक medium minimum order quantity set करके रखता है, एम ओ क्यू, जितना कि आपको ऑर्डर करना ही पड़ेगा तभी वो आपको शिप करेंगे। चलिए अब स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि आपको ऑर्डर करना कैसे है। तो सबसे पहले आप क्या देखेंगे, सबसे पहले आपको एक सप्लायर ढूंढना पड़ेगा आपके पर्टिकुलर आइटम के लिए, जिस आइटम को आप सर्च कर रहे हैं। देखिए अब आइटम को सर्च करना, अली वहाँ पे सप्लायर को सर्च करना, ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके ऊपर ऑलरेडी कई सारे यूट्यूबर्स ने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं। फिर भी मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पे आपको वेरीफाइड सप्लायर देखना होता है, स्टार की रेटिंग देख लीजिए कितनी स्टार की रेटिंग है, कितने सालों से वो Alibaba पे ऑपरेट कर रहा है। और ज़रूरी नहीं कि कितने बहुत सालों से ऑपरेट कर रहा है तभी वो अच्छा हो। आप उनके रिस्पॉन्स टाइम को देखिए, उनके देखिए कि वो वेरीफाइड है कि नहीं। देखिए वो ट्रेड एश्योरेंस को सपोर्ट करते हैं, क्योंकि ट्रेड एश्योर क्योंकि क्योंकि जब शुरू में लोग वाग इंपोर्ट करते हैं तो उनको ये डर लगता है कि मैं अगर इनको पैसा दे दूँ और वो मेरे को माल भेजे ही ना, और अगर मैं इनको पैसा दे दूँ क्या वो उनको मैं गलत माल भेज दे या एज़ पर क्वालिटी ना हो, तो उस मामले में ट्रेड एश्योरेंस आपके काम आता है। Alibaba as a middle man वहाँ पे रोल प्ले करता है। आप जो पैसा भेजते हैं वो Alibaba के अकाउंट में जाता है, Alibaba आपको एक अकाउंट डिटेल देता है, वहाँ पे आपको पैसा भेजना होता है। और जब आपका सामान आपके आपके आप तक पहुँच जाता है और आप उसको अप्रूव कर देते हैं कि एज़ पर क्वालिटी और एज़ पर क्वांटिटी है, तब वो आगे Alibaba सप्लायर को पेमेंट कर देता है। इसका खैर एक टोटल अलग क्राइटेरिया भी है, थोड़ा वास्ट है, मैंने मोटा मोटी आपको समझाने की कोशिश करी है। ये तो हो गया कि आपने सप्लायर ढूंढ लिया, आपकी प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन मैच हो गई, आपकी अंडरस्टैंडिंग हो गई सप्लायर के साथ, आपने सारे टर्म्स वगैरह क्लियर कर लिए कि भाई मेरे को ये प्रोडक्ट चाहिए, इतनी क्वांटिटी में चाहिए। अब Alibaba के जो सप्लायर है वो जनरली एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछते हैं। वो क्वेश्चन होता है कि आपके पास कोई एजेंट है कि नहीं, शिपिंग एजेंट है कि नहीं। तो इसके साथ लोगों को बड़ी कन्फ्यूजन होती है कि यार हम हम तो छोटी क्वांटिटी में ऑर्डर कर रहे हैं तो हमारे पास तो कोई शिपिंग एजेंट नहीं है। और आप लोग कई बार थोड़ा कंफ्यूज भी हो जाते हैं कि मेरे को कैसे करना है, क्या करना है। देखिए ये एक तरीके से ना एक सही चीज़ है। इससे ये एक चीज़ और पता लगती है कि आप जिस सप्लायर से डील कर रहे हैं वो ऑथेंटिक सप्लायर है, वो जेन्युइन सप्लायर है, वो कई बहुत टाइम से इस फील्ड में डील कर रहा है, यानी वो एक्सपोर्ट कर रहा है और उसको पता है कि जब वो किसी थर्ड पार्टी Logistics के द्वारा अपना एक्सपोर्ट करता है तो उसकी कॉस्टिंग कम पड़ती है और वो खुद उसको एक्सपोर्ट करना जाता है तो उसकी शिपिंग कॉस्ट ही बहुत ज़्यादा पड़ जाती है। तो एक तरह से सही चीज़ है। तो इसको कैसे टैकल करना है मैं वीडियो में आगे आप लोगों को बताता हूँ। अब उसके बाद आता है डिलीवरी टर्म्स या टर्म्स ऑफ इनवॉइस या ट्रेड टर्म्स या इनको टर्म्स, जो भी आप इसको कहना चाहते हैं। अब जनरली होता यह है कि जब आप Alibaba से परचेज़ करते हैं तो कुछ ट्रेड टर्म्स होते हैं इंटरनेशनली। आप जब भी किसी सप्लायर से कुछ परचेज़ करते हैं तो कुछ ट्रेड टर्म्स डिफाइन किए गए हैं बाय चैम्बर ऑफ कॉमर्स, जिसको कहते हैं इनको टर्म्स या टर्म्स ऑफ इनवॉइस, जैसे कि F O B, ex works, F C A, आपका D D P, D D U, ये सारी चीज़ें। तो मैं आप लोगों को एक छोटा सा बता दूं, क्योंकि हमारे मेरे जो ये वीडियो देखने वाले हैं ये बहुत ही इनिशियल लेवल के इंपोर्टर होने वाले हैं, बहुत ही छोटे इंपोर्टर होने वाले हैं। तो जब आप सैंपल इंपोर्ट करेंगे, एक दो पीसेस इंपोर्ट करेंगे, तो आप सीधा सीधा उनको बोलिए कि मेरे को जो है डी डी पी टर्म्स में इसको भेजिए। डी डी पी टर्म्स ये होता है डिलीवरी ड्यूटी पेड या at least delivery duty unpaid, D D U. इसमें होता यह है कि जब आपको वो आइटम भेजेगा, शिप करेगा, तो इसमें आपकी कोई सरदर्दी नहीं है, वो जो सारी शिपिंग की कॉस्ट है वो आइटम के अंदर इंटीग्रेट कर देगा।
मतलब आप एक बार ही सप्लायर को पेमेंट करेंगे, उसी के अंदर वो सारी चीज़ें आ जाएंगी, शिपिंग की कॉस्ट भी, कस्टम क्लियरेंस की कॉस्ट भी, ओरिजिन में भी, डेस्टिनेशन यानी चाइना में जो कस्टम क्लियरेंस की कॉस्ट है, India में जो कस्टम क्लियरेंस की कॉस्ट है, ये सारी की सारी इंटीग्रेट करके वो आपको कोटेशन दे देगा कि आपको एक आइटम का इतना पड़ेगा, ये सारा कॉस्टिंग मिलाने के बाद। तो आप डीडीपी टर्म्स या डीडीयू टर्म्स चूज़ करिए हमेशा ही, और उसको बता दीजिए कि मैं India में कोई भी पैसा नहीं दूंगा, आपको ही मैं सारा पैसा देने वाला हूँ, आप ही अपना शिपिंग एजेंट इसमें यूज़ करिए और मेरे दरवाजे तक इस आइटम को पहुँचाइए। जब आपका आइटम छोटा होता है, जब इनिशियल लेवल पे आप सैंपल मंगवा रहे हैं, एक पीस, दो पीस, चार पीस, जो भी उनका सैंपल का क्राइटेरिया है उतना मंगवा रहे हैं, तो डीडीपी टर्म्स और डीडीयू टर्म्स आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। आप F O B, F C A, X में पढ़ेंगे तो उसके लिए आपको एक सेपरेट शिपिंग एजेंट हायर करना पड़ेगा या उसका डेडिकेटेड शिपिंग एजेंट आपको लेना पड़ेगा, उसमें आपका खर्चा थोड़ा बढ़ जाएगा। तो छोटे लेवल पे डीडीपी टर्म्स और डीडीयू टर्म्स आपके लिए बेस्ट रहने वाले हैं। ये तो होगा कि छोटे लेवल पे आपको कैसे इंपोर्ट करना है डीडीपी टर्म्स और डीडीयू टर्म्स। अब आपको आ, आ, क्या कहते हैं, शिपिंग एजेंट हायर करने की ज़रूरत कब पड़ने वाली है? शिपिंग एजेंट हायर करने की ज़रूरत आपको तब पड़ने वाली है जब आप एक सप्लायर के साथ ऑलरेडी डीलिंग कर रहे हैं और आपको पता है जो इसका जो प्रोडक्ट का क्वालिटी है, जो आपका स्पेसिफिकेशन, ये सारी चीज़ें मैच हो रही है, अंडरस्टैंडिंग हो रही है, आपका एक रिलेशनशिप बिल्ड हो गया सप्लायर के साथ, आप Alibaba की ज़रूरत नहीं है, अब आप डायरेक्ट उसके अकाउंट में पैसा भेज रहे हैं जितना भी आपका एग्रीड है और वो आपको शिप कर रहा है एज़ नॉर्मल। तो उस टाइम पे आप अपना एक सेपरेट शिपिंग एजेंट हायर कर सकते हैं। India का शिपिंग एजेंट भी हायर कर सकते हैं, उनका नॉमिनेटेड शिपिंग एजेंट भी हायर कर सकते हैं। वो आपके बिहाफ पे सारी चीज़ें कर देगा। जब आपकी क्वांटिटी काफ़ी बढ़ जाती है, सौ किलो, डेढ़ सौ किलो, दो सौ किलो आप आइटम मंगवा रहे हैं, दो तीन हज़ार पीसेस में मंगवा रहे हैं, तब ये शिपिंग एजेंट आपके बहुत काम आने वाला है, क्योंकि जब क्वांटिटी बढ़ जाती है तो शिपिंग कॉस्ट भी बढ़ती है और शिपिंग कॉस्ट को हैंडल करने के लिए, शिपिंग कॉस्ट को इफेक्टिव करने के लिए आप एक शिपिंग एजेंट को हायर करते हैं जो आपके बिहाफ में सारी चीज़ें करता है। ओरिजिन में आ, माल को सप्लायर से पिक करना, ट्रांसपोर्टेशन करना, चाइना में उसके कस्टम क्लियरेंस करना, फिर उसको शिप में लोड करा के India तक लेके आना, India में कस्टम क्लियरेंस कराना, फिर यहाँ से India से ट्रांसपोर्ट करके आपके डोर स्टेप डोर स्टेप तक पहुँचाना, ये सारा काम शिपिंग एजेंट करता है। जब आपका ट्रांजैक्शन कमर्शियल लेवल पे होने लगता है, सौ किलो, डेढ़ सौ किलो, एक दो हज़ार पीस आप मंगवाने मंगवाने लगते हैं, तब आप अपना शिपिंग एजेंट हायर कर सकते हैं। चलिए, आप लोगों को मैंने इंपोर्टर तो बना ही दिया, आप लोगों को पता लग गया कि Alibaba से कैसे इंपोर्ट करना है, Alibaba और AliExpress में क्या डिफरेंस है। अब सबसे ज़्यादा जो आप लोगों ने मेरे से अब तक क्वेश्चन पूछा है, हर एक बंदे के दिमाग में यही क्वेश्चन रहता है जब भी उसके दिमाग में इंपोर्ट या एक्सपोर्ट की बात आती है कि भाई मैं कौन सा आइटम इंपोर्ट कर सकता हूँ और इसकी ड्यूटी कितनी लगने वाली, कस्टम। मेरे को तो पता नहीं कितने ही ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि भाई मैं ये आइटम इंपोर्ट करना चाहता हूँ, इसकी कस्टम ड्यूटी क्या लगेगी, भाई मैं ग्राफिक कार्ड इंपोर्ट करना चाहता हूँ, इसकी कस्टम ड्यूटी क्या है, भाई मैं जूते इंपोर्ट करना चाहता हूँ, इसकी कस्टम ड्यूटी क्या है, भाई मैं ड्रोन इंपोर्ट करना चाहता हूँ, इसकी कस्टम ड्यूटी क्या है, क्या ये कस्टम में फंस तो नहीं जाएगा। तो कस्टम ड्यूटी का जो क्राइटेरिया है, इसको मैं भी इसके भी इसको भी मैं दो पार्ट में डिवाइड करता हूँ, आपको समझने में ईजी होगी, ईजी हो जाएगा। देखिए, सबसे पहले मैं डिवाइड करूँगा कि आपको डॉक्यूमेंट्स कौन से लगने वाले हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कस्टम ड्यूटी कितनी लगने वाली है। अब जब आप कोई भी आइटम कमर्शियली इंपोर्ट करते हैं तो उसमें जो आपको आपको डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं वो सबसे पहला है इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड यानी आईसी कोड, दूसरा है आपकी कंपनी होनी चाहिए India में जीएसटी, क्योंकि आपको जीएसटी पे करनी पड़ती है आईजीएसटी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन पे।
सेकेंडली आपका पैन कार्ड होना चाहिए और थर्ड आपके पास आपकी केवाईसी कंप्लीट होनी चाहिए, यानी आधार कार्ड, पैन कार्ड और बाकी जो दूसरे डॉक्यूमेंट्स होते हैं केवाईसी जैसा कि आप बैंक में देते हैं कोई भी फर्म रजिस्टर करने से पहले, एज सिमिलर आपको इसी इंपोर्ट एक्सपोर्ट के केस में भी लगने वाले हैं। अब बात करते हैं आपको ड्यूटी कितनी लगने वाली है। देखिए ड्यूटी का जो क्राइटेरिया है ना, ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है इंडिया में। कोई भी आपको मुंह ज़बानी नहीं बता सकता कि एक आइटम में कितनी ड्यूटी लगने वाली है। सपोज़ एक आइटम में कोई भी मान लेते हैं कि एक एलईडी लाइट जिसको यूज़ करके मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ये एलईडी लाइट इंपोर्ट कर रहे हैं, इसमें ड्यूटी लग रही है पाँच परसेंट की आफ्टर जो ट्रेड बेनिफिट है आफ्टा का जीरो जीरो छियालीस बटे दो हज़ार छः या जो भी था, जीरो अड़तालीस बटे दो हज़ार ग्यारह, वो लगा के इसकी ड्यूटी बन जाती है बेसिक ड्यूटी पाँच परसेंट, और इसकी जो टोटल ड्यूटी बनती है वो आपकी सत्रह या चौबीस परसेंट जो भी बन रही है। इसमें आप इंपोर्ट कर रहे हैं आज की डेट में। कल की डेट में ये ट्रीटी हमारी कैंसिल हो जाए, हमारी आफ्टा कैंसिल हो जाए, हमारा जो एशियान का एग्रीमेंट है ये कैंसिल हो जाए, तो इसके बाद जो ड्यूटी है ये बढ़ जाएगी। तो ड्यूटी किसी भी आइटम की कभी भी फिक्स नहीं है, ये चेंज होती रहती है, उसमें कई सारे वेरिएबल फैक्टर्स होते हैं एक ड्यूटी को डिसाइड करने के लिए। यही एलईडी लाइट अगर आप आसियान के अंडर किसी भी आसियान कंट्री से, यानी वियतनाम, ताइवान, बांग्ला, अपना आपका वियतनाम, ताइवान, इंडोनेशिया, मलेशिया, इन सारी कंट्रीज से मंगवाते हैं, तो इसमें जो आइटम में पर्टिकुलर आइटम में जो ड्यूटी लगेगी वो आप यूएसए से मंगवाएंगे या यूरोप से मंगवाएंगे, उसमें अलग ड्यूटी लगेगी। तो ड्यूटी को डिसाइड करने वाले जो वेरिएबल फैक्टर्स होते हैं वो बहुत सारे होते हैं। कभी एंटी डंपिंग होती है, सपोज़ एक कंट्री से आप एक आइटम मंगवा रहे हैं, उस कंट्री से एक सप्लायर को इंडिया ने छूट दे रखी है कि इसी सप्लायर से अगर आप मंगवाएंगे ये पर्टिकुलर आइटम पे तो इसमें एंटी डंपिंग नहीं लगेगी, और किसी भी सप्लायर से मंगवाएंगे तो उसमें एंटी डंपिंग लगेगी। एंटी डंपिंग यानी एक्स्ट्रा ड्यूटी देनी पड़ती है आपको एक आइटम के ऊपर, कस्टम ड्यूटी के अलावा उसको एंटी डंपिंग ड्यूटी कहते हैं। कई सारे कंट्रीज़ के साथ हमारे trade agree bi bilateral trade agreements होते हैं, जैसे कि आप जापान से एक पर्टिकुलर आइटम मंगाते हैं तो उसमें जापान का बेनिफिट मिलेगा अगर वो आ, उस ट्रेड एग्रीमेंट के अंदर, उस प्रोडक्ट लिस्ट के अंदर वो प्रोडक्ट इंक्लूड है जो आप मंगवा रहे हैं, तो उसमें आपको बेनिफिट मिलने वाला है। आसियान के अंदर बहुत सारे हमारे मल्टीलैटरल ट्रेड एग्रीमेंट भी होते हैं, बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ एक साथ एग्रीमेंट होते हैं, जैसे कि आसियान का एग्रीमेंट है तो वियतनाम, ताइवान, इंडोनेशिया से आप कोई प्रोडक्ट मंगवा रहे हैं और उस प्रोडक्ट पे इंडिया ने उस एग्रीमेंट के अंदर वो प्रोडक्ट इंक्लूडेड है तो उस प्रोडक्ट पे एक अलग ड्यूटी लगने वाली है, आपको एक कंसेशनल ड्यूटी लगने वाली है। कोई और प्रोडक्ट मंगाएंगे तो आपको ज़्यादा ड्यूटी लगने वाली है। कई सारी चीज़ों पे आपको अलग से सर्टिफिकेशन देने होते हैं। तो ड्यूटी का जो फैक्टर है कोई भी नहीं बता सकता, क्योंकि जिस चीज़ की ड्यूटी आज इतनी है वो ज़रूरी नहीं है कि एक साल बाद भी उसमें उतनी ही ड्यूटी रहे। हो सकता है कि एक साल बाद वो कम्प्लीटली रिस्ट्रिक्ट हो जाए, क्योंकि देखिए टायर की ड्यूटी पिछले साल कई सारे ऐसे आइटम थे जो इंडिया ने ऑलरेडी रिस्ट्रिक्ट कर दिए हैं कि इस इन आइटमों को आप इंपोर्ट कर ही नहीं सकते, और कई सारी चीज़ों पर ड्यूटी बढ़ाई है।
तो ड्यूटी का जो फैक्टर है ये कोई भी आपको मुँह ज़बानी नहीं बता सकता, कभी भी एक पर्टिकुलर इसका एक फार्मूला नहीं है कि आप यहाँ जाइए ये चीज़ टाइप करिए और आपको ड्यूटी निकल के आ जाएगी। आइस गेट में मैंने एक चीज़ जगह बता रखी है आपको जहाँ पे एक ड्यूटी स्ट्रक्चर निकल के आता है, वो भी ड्यूटी उसको भी मत आप मान के चलिएगा, क्योंकि कई बार उसमें भी सारे चेंजेस होते हैं कि किस कंट्री से आपने मंगाया है तो उस कंट्री का आप नोटिफिकेशन लगा देंगे तो वो ड्यूटी कम हो जाती है या तो ज़्यादा हो जाती है। तो ड्यूटी वाला फैक्टर जो है ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, इसको आप ये तो आइटम टू आइटम और टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है। सो आई होप कि आप लोगों को पता लग गया होगा कि किस तरीके से आप लोगों को Alibaba से इंपोर्ट करना है, किस तरीके से आपको एफिशिएंटली Alibaba से इंपोर्ट करना है। इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग छोटे मोटे एक्सपर्ट तो बन ही चुके हैं Alibaba से इंपोर्ट करने में। और Alibaba या AliExpress से रिगार्डिंग कोई भी आपका कमेंट है, कोई भी सुझाव है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं मेरे को। और आप किस तरह का बिज़नेस करना चाहते हैं, किस तरह का इंपोर्ट करके अपना बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं, वो भी मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करिए। इस चैनल पे मैं इस तरह के इन्फॉर्मेटिव और ट्रिकी वीडियोज़ मैं लाता रहता हूँ। और अगर आप लोग अभी तक मेरे साथ बने हुए हैं तो मैं आप लोगों को वो ट्रिक बताने वाला हूँ जिसका यूज़ करते हुए मैं Alibaba से इंपोर्ट करता हूँ। तो देखिए, जब Alibaba से आप इंपोर्ट करते हैं, आप लोगों का सारा क्राइटेरिया फुलफिल हो गया, आपने स्पेसिफिकेशन मैच कर लिया, एम ओ क्यू आपका मैच हो गया, वेरीफाइड सप्लायर है, ट्रेड एश्योरेंस पे एग्रीड हो गए। तो सबसे फाइनल जो स्टेप मैं करता हूँ वो ये करता हूँ कि मैं उसको बोलता हूँ कि भाई इससे ये भी पता लग जाता है कि ये कोई मिडल मैन नहीं है आपके और सप्लायर के बीच में, कि जो बीच में आपका कमीशन लेके आपको बेच रहा है। तो इस इसमें करना ये होता है कि जब आपकी सारी चीज़ें एग्रीड हो गई तो फाइनल ऑर्डर देने से पहले आप उसको उससे व्हाट्सएप ले लीजिए, उसका स्काइप ले लीजिए और उसको बोलिए कि मुझे ना आपकी फैक्ट्री देखनी है कि किस तरीके से आप फैक्ट्री में मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, किस तरीके से आप लोग इसको क्वालिटी चेक करते हैं, किस तरीके से आप इसकी पैकिंग वगैरह करते हैं। मुझे ये चीज़ देखनी है ताकि मुझे पूरा सेटिस्फैक्शन हो, मैं अपने हिसाब से इसकी शिपिंग भी डिसाइड कर सकूँ उसके अकॉर्डिंग। तो इससे आपको पता लग जाता है कि ये जो सप्लायर है ये जेन्युइन है, ये हंड्रेड परसेंट जेन्युइन है, ये कोई मिडल मैन नहीं है। सेकंड आप यू सेकंड आप ये यूज़ कर सकते हैं, अगर आप लोग पहली बारी सपोज़ आप लोग या तो छोटे इंपोर्टर होंगे जो पहले सैंपल मंगवाएंगे और चीज़ों को धीरे धीरे स्टार्ट करेंगे। कई लोग होते हैं जिनका ऑलरेडी यहाँ बिजनेस सेटअप है, बिजनेस सेट है, उन लोगों को बस एक एक और अपना बिजनेस स्टार्ट करना है, जिनके पास कैपिटल है, जिनके पास टीम है, तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग करते ही हैं कि वो Alibaba पे जाते हैं, दो चार सप्लायर को सॉर्ट करते हैं, अपने हिसाब से मेलिंग वगैरह करके सप्लायर को सॉर्ट करते हैं। सॉर्ट करने के बाद वो करते ये हैं कि अपने चाइना में किसी ऐसे एजेंट को हायर करते हैं जिसके जो उनके बिहाफ पे उस पर्टिकुलर सप्लायर के साथ डीलिंग करता है। तो इससे होता ये है कि जो सप्लायर है और फाइनल कंज्यूमर है उसके बीच में कंज्यूमर का यानी इंपोर्टर का एक एजेंट वहाँ प्रेजेंट होता है चाइना में, जो कि क्वालिटी चेक वगैरह करता है और पेमेंट वगैरह को देखता है, सब कुछ अपने अंडर में ले लेता है। तो इसमें रिस्क फैक्टर बहुत कम हो जाता है। छोटे इंपोर्टर्स के लिए नहीं होता है जिनके पास ऑलरेडी कैपिटल है, जिसका ऑलरेडी बिजनेस सेट है और जो अच्छा कैपिटल लगा सकते हैं, जिनके पास उतनी आ, आ, उतनी पावर है कैपिटल लगाने की, वो जनरली इस तरीके को यूज़ करते हुए अपना पहला इनिशियल इंपोर्ट करते हैं, क्योंकि वो पहली बारी में ही काफ़ी बड़ा ऑर्डर देने वाले होते हैं। तो आई होप आप लोगों को सारी कन्फ्यूजन दूर हो गई होगी Alibaba और AliExpress के अराउंड। जितनी भी आपकी कन्फ्यूजन थी regarding import, regarding document, regarding custom duty, regarding compliance. एक चीज़ मैं आप लोगों को और बताना चाहूँगा इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले, जब भी आप इनिशियल लेवल पे इंपोर्ट स्टार्ट करते हैं तो हमेशा ट्राई करिए कि इलेक्ट्रॉनिक गुड्स को अवॉइड करिए, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक गुड्स जो है इंडिया में इंपोर्ट करना थोड़ा सा ट्रिकी रहता है। उसमें कई तरह के कंप्लाइंसेज होते हैं, BIS हो गया, WPC हो गया, आपका EPR हो गया, लीगल मेट्रोलॉजी हो गया। तो ये कई तरह के कंप्लाइंसेस सर्टिफिकेशन होते हैं इलेक्ट्रॉनिक गुड्स के अराउंड। तो इन चीज़ों को अवॉइड करने की कोशिश करिए। इनिशियल लेवल पे आप ऐसे आइटम इंपोर्ट करिए जो कि प्लास्टिक के हैं। टॉयज़ को भी मत इंपोर्ट करिएगा, क्योंकि आज की डेट में टॉयज़ के ऊपर भी है BIS certificate है। तो अदर कोई भी आप चीज़ों को इंपोर्ट करिए और देखिए कि वो आइटम आपका इंडिया में रिस्ट्रिक्टेड ना हो, जैसे कि ड्रोन है आपका, कोई भी फायर आर्म से रिलेटेड ऐसा एक्सेसरी है, ऐसी एक्सेसरी है जो कि किसी भी बंदूक के ऊपर लग जाए, तो इन चीज़ों को मत इंपोर्ट करिए। इनिशियल लेवल पे इन चीज़ों को अवॉइड करने की कोशिश करिए और अपना इंपोर्ट स्टार्ट करिए, तो आपको आपको कोई मुश्किल नहीं होगी उसको कस्टम क्लियरेंस कराने में, और ड्यूटी भी आपको एग्जैक्टली उतनी ही देनी पड़ेगी जितना आपको पता होगा पहले से। तो आई होप कि आप लोगों को सारी कन्फ्यूजन दूर हो गई है Alibaba और AliExpress के अराउंड। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पहली बार है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। किसी और वीडियो में मिलते हैं सिमिलर इन्फॉर्मेशन के साथ, सिमिलर नॉलेज के साथ। तो तब तक के लिए थैंक यू, नमस्ते।